दोक्टर फारुक अब्दुल्ला को महंगा पडा अपना ब्यान क्या कश्मीरी स्यासित हो गई है एक जुट या अपनी पार्टी ने कर ली किनारा कशी देखिए ये रिपोर्ट ये की एक दिन बाद स्रीनगर शहर में अपनी पार्टी का एक जलसा हुआ जलसे से खिताब करते हुए अपनी पार्टी के सीनियर लीडर अलताफ बुखारी ने पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी पीए जीडी और नैशनल कांफरेंस पे निशाना साते हुए कहा कि ये जमाते चोरू की जमाते हैं आच अई पार्टी ने कश्मीरी अवाम को सिर्फ दोका ही दिया है, इनके वजभा से कश्मीर में गतले आमी हुई, कश्मीरियू का खून बहा और अब भी कश्मीरियू का खून बह रहा है और इनने मैने पलीेट कर रहे हैं तो उस वक्त उन्हें मना भी किया गया था और बहुत सारे लीडरों ने भी इने भाज़वा के साथ मिलने से रूका था याद रहे उस वक्त अपनी पार्टी के सीनियर लीडर अलताव बुखारी भी पीपल्स डेमोकृतिक पार्टी में शामिल थे उस वक्त पीजीपी के लीडर्स मुफ्ती मुहम्मद सेईद और महबुबा मुफ्ती आग पे चलने को तयार थे और आज यही लीडर बीजेपी पे दोखेबाजी का इलजाम लगाते हैं अलता पुखारी ने सकत अलफाजों में तनकीद करते हुए कहा कि इनी सियासतानों की वज़ा से कश्मीर में कई नوجवान आज कबरों में दफन हैं कोई पूछे जाके उनसे या उनकी माउं से क्या कसूर था उन मासूमों का जो उन्हें अब दीनीन सुला दिया गया और उन्हें गुपकार अलाइंस पे बात करते हुए कहा कि ये कोई अलाइंस नहीं कश्मीरी अवाम के लिए सिर्फ एक दोखा है जिससे वो अवाम के जजबातू के साथ खेल रहे हैं और वहीं महबुबा मुफ्ती की बेटी खुद इस चीज़ का इतराफ करती हैं कि उनक नाशनल कांफरंस के सीनियर लीडर पे निशाना साते हुए कहा कि डॉक्टर फारुक अब्दुल्ला चोर और बेईमान है और राजशुमारी के नाम पे सिर्फ लोगों को बेवकूफ बनाया है और उनके जजबातू के साथ खेला है अगर राजशुमारी का नारा ये 1990 से लगा रहे हैं तो कहा कराई राजशुमारी सिर्फ बीजेपी के साथ गटबंदन करके कश्मीर के बच्चू को यतीम और मा बेहनों को बेवा ही कराया है उन्होंने नाशनल कांफरंस पे इलजाम लगाते हुए कहा कि इन्होंने सिर्फ कश्मीर को बेचा है और यहां कश्म कश्मीर के अवाम को इनसे इसका हिसाब लहना चाहिए कश्मीरी अवाम ने इन पे भरोसा करके इनको मिंबर आफ पार्लिमिंट बनाया तो तब कहां वापिस लाए ये आठीकल 370 को डॉक्र फारुक अब्दुल्ला को कश्मीरियों से माफी मांगनी चाहिए जो भी इन्हो ने अवाम के साथ किया है वही न्यूज इंसाइडर से बात करते हुए अपनी पार्टी के स्टेट जनरल सेकरेटरी मुंतिजिर मोहियुद दीन ने कहा कि फारुक अब्दुल्ला किस पार्टी के साथ हाथ मिलाने की बात कर रहे हैं उनको वाजिया करना चाहिए कि कौन सी पार्टी को अपने साथ मिलाना चाहते हैं इनके अपने अपने अजेंडे हैं वो किस को अपने साथ जोडने को बोल रहे हैं अपनी पार्टी ने डॉक्टर फारुक अब्दुल्ला की शदीद तनकीद करते हुए किनारा कशी कर ली है वाजिया रहे कि ठीक एक दिन पहले डॉक्टर फारुक अब्दुल्ला ने कश्मीर की तमाम पार्टियों को हाथ मिलाने की बात की थी, जिसके बाद अपनी पार्टि के लीडर्स की तरफ से इस तरह के बयान सामने आए, जिसमें PAGD, People's Democratic Party और National Conference को शदीद तनकीत का सामना करना पड़ा है. मोज वना अगर मिन नार पिष्पात उन बिचे मनार इक जाहर एक प्याल, तमस उसकूर वना ने बुड़ बावन को रगाला, BJP से तनकूर नसा, एक तमसे आपादा लिए मुटिंदो तई महीं हो, उन्से मस्मस्मस्य लूपाउ मैं या, तमसे आपादा, क्या एक तर्दो वसक पुर्सी राठी। इसलिए तो या आज ही कहते रहां, तो है वुचू कमो माथूमुचू पान कमो माथूमुचू कर्यों पन्य वाथ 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 ये कह समस्दपन। तमस्या दपन नसी लाए। तुम्चे वर्जाना रिक माजी। तुम वस्ना खुलाल वस्ना तुमुचू पुलाल वस्ना तुमुचू अज मैं उनसे जवार करता हूँ, युस्त ताय गोर्पोस्ट मुकरर करू। राइशमानी, कराणी के भी, आटोनामी, जलाई के भी। आर्टिकल थे वच्पिसी एलक्शन उस्मुचू जैनरोवून थारोफ सब फार्गिमेंट एलक्शन। करकाते जैनरोवून सुबच आई आर्टिकल 370। बचोना और शर्म उसको नहीं आती मुफिह होता है, है मेरा होकुस्न ठिकलिती वे करण्श। कोई मुझे बताए, हच्चा ये वन नाशनल कांफरेंस वाइलन, ये साथ ये वोट न्यू, जाकुन का सुवादपूर। हम अपनी पार्टी अलताव साथ की जमात, वो जमात है, जो कहेगी, वो करके दिखाईगी, वही टार्केट होगा, जो एच्ची वेबर होगा, उसके लिए कांफरेंस आपूर। मैं डाक्टर फारुग साथ के बयान की कदर करता हम, बड़ी कदावर षख से थे हैं डाक्टर फारुअग साथ की लेकिन यहां भी एक सयासत उन्होंने खेली, सबी पार्टी ओो यहां तो बहुत सबी पार्टी का ब्य집 अबीजे को भी आना है, वो भी कश्मिर बिक जमु हमारी जो इरिजिनल पार्टी से जैसे नेशल कांफर से पीडिपी है अपनी पार्टी है पीसी है और भी छोटी छोटी कुछ पार्टियां है क्या उनके एजिनल के साथ बीजेपी और कांग्रस के पार्टी का एजिनल कहीं टक्राम में तो नहीं आता हाल है मैं यहां कुछ ल आपके खिलाफ हैं क्यों बताएं कि आप पुछेंगे खिलाफ क्यों है क्योंकि आइटिकल 370 जब अब्रगेट हुआ 35 जब अब्रगेट हुआ तो कैजरिवाल साहब ने जो आम आदमी पार्टी के लिए रहे हैं उन्होंने उसको एप्रेशेट कर दिया कांग्रेस अभी तक खामोश हैं गुलानवी आजाद से लेकर सुनिया गांधी तक रहुल जी तक अभी कांग्रेस ने ये बयान नहीं दिया कि अगर हम्यारी हकुमत आई तो हम 370 को वापस लाएंगे